हलो फ्रेंड्स, वेलकम तू माई यूट्यूब चैनल PISNS आज मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ एठन के बारे में याने कि अगर आप लोगों के पैरों में, पिंडलियों में या फिर तलवों में एठन हो जाती है तो उसके लिए आप लोगों को क्या करना है आज मैं आप लोगों को बहुत ही सिंपल और एक होम रेमेडी बताने वाली हूँ जिससे कि आप लोगों की जो पैरों की एठन है या कई बार ऐसा होता है कि नस पे नस चड़ जाती है या पैरों में बहुत जादा जलन रहती है तो उसके लिए आप लोगों को क्या करना है इस remedy को आप हाथ, पैर, पिंडली या कंदे कहीं पर भी से यूज कर सकते हैं अब वो home remedy क्या है वो बताती हूँ मैं आपको देखिए आज की जो home remedy है उसके लिए हम लोग प्याज का यूज करेंगे प्याज का यूज किस तरह से करना है वो मैं आप लोगों को जरूर बताऊंगी लेकिन उन लोगों को भी इस चीज से साफधन रहना चाहिए जिन्हें प्याज से allergy है तो वो इसका प्रियोग ना करें बाकि कोई भी इसका प्रियोग कर सकता है तो आपको क्या करना है एक बड़ी प्याज लेनी है और उस बड़ी प्याज को छील लेना है और फिर उसके slices कर देने है slices करने के बाद इसको mixi में डाल करके piece लेना है इसको इतना piece ना है कि ये एक liquid form में आ जाए और जब ये liquid form में आ जाए तब आप लोगों को इसे किसी भी मलमल के कपड़े में से या फिर किसी भी छली में से च्छान लेना है जानने के बाद जो रस निकलेगा उसको एक बार में आप लोगों को use करना है इतना ही रस निकलेगा इसमें आपको क्या करना है ये जो रस निकला है इसको एक frying pan में डाल करके और gas पर उबलने के लिए रख दे और जब ये अच्छे से इसमें उबाला आ जाए तब आप लोगों को क्या करना है गैस को बंद कर देना है और फिर थोड़ा सा ठंडा होने का इंतजार करना है जब ये हलका सा ठंडा हो जाए याने कि हलका ठंडी से मतलब है गुनगुना रह जाए तब आप लोगों को राप को सोने से पहले अपनी पिंडलियों में अपने पंजों में इस से मसाज करनी है और मसाज भी इसी तरीके से करनी है जैसे मैंने इस वीडियो में दिखाया तो friends, आप लोग एक छोटी सी प्याज की मदद से अपनी एंठन को खतम कर सकते हैं, याने कि पैरों में आई हुई, पंजों में आई हुई या पिडलियों में आई हुई एंठन को इस प्याज के नुस्के से खतम कर सकते हैं, ऐसा आप लोगों को रोज रात को सोने से पहले क इससे आप लोगों को नींद भी अच्छी आएगी ठकान भी खतम हो जाएगी और सुभा जब आप लोग उठेंगे तो बिलकुल फ्रेश उठेंगे आपके पैरों में एठन भी नहीं होगी और आप एक नई ताज़गी का अनुभव करेंगे ये वीडियो इतनी ही थी झाल में टाऊएगी का अनुभव तो फन्वा भी उमी वीच्छी टूदा झाल में प्रवड़ करेंगे ये यृवां में ड्र निद रही उमी क्या है वी और सुझ रहने, रही खतम चैब लकीफश बार संगधu को एक टों आफा